वीतराग विक्यान नमोतागी जातें भई अरहनता दिमः जो विद्यादी सागर सुधी जो विद्यादी सागर सुधी गुरु है तैशी शुथात्मे में निरत निचय तोप देशी वे पाक ग्रिश्म रित्मे जलहें सयाने फूजूने सतत के वल ज्यान पाने फूजूने सतत के वल ज्यान पाने बली महाबिर वगवान की आचेर कुंद कुंद स्वामी की आचेर कुरुबर विद्या सागर्मी महाराद की हम लोग अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए निरंतर विचार कर रहे हैं सब के भीतर अपने जीवन को अच्छा बनाने का विचार आता है किसी का शन भर के लिए आता है किसी का एक दो दिन के लिए आता है बहुत थोड़े से लोग हैं जो निरंतर पूरे जीवन भर इस विचार को अपने भीतर बनाए रखते हैं कि मुझे और अच्छे से अपने जीवन को जीना है और रोज रोज वो प्रयत्न करते हैं कि मैं किस तरह से कल से बहतर आज का जीवन जी सकूँ विचार सब के वीतर हैं लेकिन वे विचार जिसके वीतर जितने सुद्रण है उसके लिए उतने ही सार्थक हो जाते हैं विचारों की जो निरंतार्था है या साथत्त है, कंटिनिटी है वो हमारे वीतर बहुत बड़े परिवर्टन कर देती है विचार हमारी मौलिक्ष्तामर्थ है हमारे भीतर विचार करने की शमता है हम अच्छा ही विचार कर सकते हैं हम बुरा भी विचार कर सकते हैं और अक्सर होता यह है कि हम बुरे विचारों में जितनी अपनी जीवन की उर्जा को व्यर्द करते हैं उतनी संचित करके अच्छे विचारों के लिए उसे संजोते नहीं हैं न उसकी निरंतरता हम रखबाते हैं पानी को गरम करके भाब बना करके फिर पानी बनाया जाए और ऐसा ही अगर बार बार पानी को भाब बना के ठंडा किया जाए और फिर भाब बनाया जाए और पानी फिर से प्राप्त किया जाए अगर ये प्रक्रियापन सौ दफे करें तो स्पानी के फॉर्मूला में तो कोई चेंजिस नहीं होंगे S2O ही रहेगा केमिकल चेंजिस संपव भी नहीं अगर होंगे तो कॉलिटेटिव चेंजिस होता है रासाइनिक परिवर्तन नहीं होते गुनात्मक परिवर्तन अवश्य होते वह पहली बार जो गरम करके ठंडा किया गया है फिर प्राप्त हुआ है पानी और सो दफे गरम करने के बाद ठंडे होने पर पानी प्राप्त हुआ है दोनों में बहुत फर्क है चीक ऐसे ही शन्भर को हमारे भीतर किसी अच्छे काम के लिए विचार आता है और गयव हो जाता है लेकिन यही वही विचार जिदी निरंतर हमारे भीतर उठता रहे तो हमारे भीतर बहुत बड़े परिवर्टन कर देता है विचारों की निरंतर्ता को ही अनुप्रेक्षा कहते है मौर मौर चिंतनम अनुप्रेक्षा जो वैराग परक, तत्व बोधक, संसार, शरीर और भोगों की वास्तिक्ता का चिंतन करते है उसे अनुप्रेक्षा कहते है अनुप्रेक्षा में क्योंकि विचारों का परिवर्तन है, चिंतन है इसलिए वह ज्ञानात्मक है, ज्ञानात्मक नहीं है और अनुप्रेक्षा तीनों चीजों की संसार, शरीर और भोगों की वास्तिक्ता से परिजित करवा के हमें उन तीनों के प्रती अनाशक्त करती है किसी चीज की वास्तिक्ता मालूग करने के बाद उसके साथ हमारा ब्यवहार कैसा होना चाहिए यह अपने आग भी निर्धारित हो जाता है रात के अंधेरे में रस्सी पर पैड़ पड़ता है तो हम घबरा जाते हैं कि हो ना हो नरम सी चीज लग रही है कहीं मेरा पैड सर पड़ तो नहीं पड़ गया और हम भैवीत होकर के अपने मरण के लिए निमित मान कर चिंतित हो जाते हैं और यदि रोश्णी में हमें ये मालूम पड़े कि नहीं वो तो रस्सी थी तो हम हाज जाते हैं हमारा भै गयब हो जाता है हमारे चिंतन की दिशा बदल जाते है हम ठीक ठीक फिर उस इस्तिती का सामना करने के लिए अपने आपको तैयार कर लेते हैं ऐसा ही अनुप्रेक्षा में चिंतन तो विशे कशायों का हम 24 घंटे गणते उस बार बार चिंतन का नाम अनुप्रेक्षा नहीं है जो वईराग परक तत बोधक देवगुरू शाओग संसार शरीर और भोगों की वास्टिकता के बारे में निरंतर चिंतन है उसका नाम अनुप्रेक्षा है हमें प्रयाद करना चाहिए कि अधि हम अपने विचारों के द्रंता लाना चाहते हैं अपने विचारों के अनुप अपने आजरन को परिवर्दित करना चाहते हैं तो जरूरी है कि हम उन विचारों की निरंतरता बनाई रखें हम बारह भावनाय पढ़ लेते हैं पंका उपर चलता रहता है हम बढ़ी हट्टिके हुए गद्धी पर और चिंतन कर लेते हैं कि राजा रणा चत्रपती हाथ इन के हैस्वार सब को मनना पढ़ता है एक दिन अपनी अपनी बारह तो हो जाता है और कुरी बारह भावना पांस साथ निट लिखते हैं पाट करना था होगे लेकिन मेरे जीवन में उस बारह भावनाओं की पढ़ने से क्या परिवर्तन हुआ उन विचारों ने जो वारह भावनाओं में विक्त किये गए थे उन विचारों ने मेरे जीवन में मेरे आचरण में क्या परिवर्तन लाया क्या सच मुझ जब मैं कांच का सामान लेकर के आता हूँ तो ये शाष्षत रहेगा कभी नस्ट नहीं होगा क्या ऐसा विचार करता हूँ लेकिन ये विचार तो ठीक नहीं है विचार तो ठीक वो ही है कि कांच का सामान है किसी भी दिन किसी का धख्का लगेगा गिर जाएगा तूट जाएगा मुझे उसमें दुखी होने कि कोई बात नहीं तूटने पड़ लाओं मैं खरीदू, खरीद के रखलू लेकिन ये द्रस्टी हमारे भीतर बनी रहनी चाहिए ये वास्तिकता का हैसास हमें होते रहना चाहिए तो हमारी अनुप्रेक्षा ये भावना जो हम भाते हैं वो हमारे जीवन को हमारे आचरन को समिचीन बना पाएगे विचारों का प्रभाव तो सब जानते हैं देखो सुपमाल थे बहुत डिलिकेट थे सरसों की दाने भी जिनको चुभा करते थे दीपक की रोष्णी से जिनकी आँखों में आशू आगे थे चावल खाते समय जो साली धान कमल के पत्र पर पड़े हुए हैं अत्यन्त भुलाइम उन्हें ही खा पाते थे राजा गुद लगा था कि आँख कमजोर है जटरागनी कमजोर है पाचन ठीक नहीं है और शरीरी बहुत कमजोर है बताओ सरसों को दाना चुपता है क्या कमजोर है कमजोर शरीर नहीं है अगर शरीर कमजोर होता तो एक दिन मुनी महराज जी की उद्यान में से आवास सुन करके और अपनी ही राणियों की साडियों को बांद करके खिड़की से लटका करके उससे नीचे उतरते और उतर करके मुनी महराज के पास पहुंसते और मुनी दीक्षा ले करके तीन दिन तक एक स्यालनी अपने दोनों बच्चों के साथ जिनका पैर भक्षन करती रही इसके बाबजूत भी अपने हाथ में चिंतन में अडिग रहे और केबल ज्यान प्राब्त कर ले बज्जब प्रशब नारा सहुनन था आत्म शक्ती हमने उसका काम नहीं किया श्रीर की शक्ती अपनी जगे है अपन कहते हैं कि मन के हारे हार श्रीर तो हारा हुआ है आप अगर हार गए है तो फिर इस श्रीर से काम नहीं ले सकते हैं और उन्होंने जब उनकी चेतना जागर्थ हो गई उनके भीतर विचारों की द्रणता आ गई तो श्रीर ने उनका साथ दिया और अगर कोई बहुत रस्ट पुस्ट वलवान भी हो और अगर उसके भीतर पंचेंद्री और मन के विश्यों के प्रती आशक्ती है तो यही कहेगा जब उससे कहें कि सामाय किया करें गुटने में बहुत दर्द होता है वैसे नहीं होता है और पंचेंद्री के विश्यों की पूर्ती के लिए दुकान चलाने में दस दफे उठने बैठने में तकलीप नहीं होती मंदिर आने में तकलीप होती स्वाध्याय करने के लिए श्योपसम नहीं है डॉक्टर ने परची लिख करके दी कैसे ही भाशा में दबाई कौन सी जगे रखी हुई है इसकी नौलेज है कहा गया वो श्योपसम साथ तक तक तो प्रजो प्रयोजन भूत थे उनको समझने के लिए श्योपसम नहीं हमारे समझ में नहीं आता हमको ये समझ में आता है कि ये दबाई डॉक्टर ने लिखी है किस रोख पर चलती है और कित्ती बच्ची है कहा रखी हुई है तिसारी दबाईयों की दुकान इत्ता श्योपसम इसका मतलब है कि हमारे पास में सब कुछ है हमारे पास में कमी है तो विचारों की द्रणता की है और विचारों की द्रणता विचार तो हमारे अंदर भी आते हैं मोक्ष जाने की विचार आते हैं तो क्या हकिली विचार आने से हम चले जाएंगे नहीं उन विचारों की धनता हमारे भीतर होने चाहिए उनकी निरंतरता हमारे भीतर होने चाहिए जो हमारे जीवन को परिवर्टित कर सके लोहे की छड़ को अगर गरम किया जाए और ठंडा करके फिर गरम किया जाए और सो दफ़े अगर ऐसा ही किया जाए तो लोहा फॉलाद हो जाते है यह कैछ चीज़ है जिन विचारों को मुझे अपने जीवन के लिए अनिवारी है अपने आत्म का ल्यान के लिए अनिवाईरी है उन विचारों को मैं ऐसे ही निरंतर बार बार अपने आचरण में बदलने के लिए प्रयत्न करूँगा Understanding कम Visualization मैं जानूँगा लेकिन साथ साथ सामने घटित होते भी बहुत चीज़ देखूँगा अपने अन्वाईरी से भी ज्यान प्राप्त करूँगा जितना मैंने जाना उस सब के लिए अन्वाईरी की कसोटी पर कस करके देखूँगा मेरे सामने ही घटित हो रहा है सब तो जब जानकारी के साथ अन्वाईरी जुड़ जाता है तब वो द्रण हो जाता है जानकरी तो मारे पास बहुत है लेकिन उसके साथ हमारा अन्वह नहीं जुड़ा होने से उस जानकरी में द्रणता नहीं आ पाती कोई और कुछ जानकरी देता है हम वो ले लेते हैं ये वाली जानकरी बार हमारे अंदर तो knowing attitude है जानने की शमता है हम कुछ भी जान सकते लेकिन क्या जानेंगे और किस चीज़ पर हम द्रण रहेंगे ये हमारे उपर है ये हमारे अन्वह के उपर है चोटा सा बच्चा भी अगर गलती से आग में हाथ डाल लेगे और अगली बार मा भी उसे समझाए कि बेटे एक बार और डाल के देखो नए होगी आप हमारी माँ हम आपकी बात नहीं मैं जाए हमने अन्वह कर लिए आग में हाथ जल जाता है बताई ये किसने सिखा रहे है मेरे अन्वह ने मुझे सिखा दिया तो ऐसे ही अनुप्रिक्षा जो हमारे फीतर विचार है उन सब को ड्रण करती है अनुभव के द्वारा फिर उन में हम परिवर्टन नहीं कर पाते हैं चाहती भी नहीं है कि विचार परिवर्टित हो जाए जिसको अपन बोलते हैं कि बड़े धुल-बुल हैं भईया विचारों में स्थिरता ही नहीं है तन्नक में जो विचार तन्नक में वो विचार अरे कचु विचार पिटिके दुराव एक से ऐसा अपन कहते कही बार है तो जो आइस्थिरता है विचारों की उसे अपन को जीतना गलत विचारों की आयस्थिरता भाग अच्छी है चन भर को आया अब नहीं करूँगा वैसा विचार पोस्पॉंट इस्तगित कर दिया लेकिन अच्छा विचार आया है फिर कड़के देखू दिन भर में 25 जफ़े वही विचार कड़के देखूंगा क्योंकि वह अच्छा विचार था ऐसा संकल्प हमारे भीतर और जब जब भी हमने कपड़े पहने बड़े 24 में फस गए 50 साड़ियां टिंगी हुई है फरानी जगे जाना है और 24 नहीं कर पा रहा है 50 में से कौनसी पहने हमने फॉरर अपने भीतर सोचा कि क्या होने वाला इस से मैंने अनवाव से जान लिया इस चीज़ 50 साड़ियों में से एक साड़ी चूज करके और हम गए फंक्शन में और वहाँ पर किसी ने पूछी ही नहीं कब ली थी साड़ी कोई ने ध्यानी नहीं दिया हम तो सोच रहते हैं कि सब हमाई साड़ी की दियान देंगी जब तो हम 20 कर रहते हैं 50 में से कौन सी पहने अच्छी लगेगी कि नहीं यही न कपड़े पहनते हैं हम मैंने खुद अपने अन्भाव जीवन में किया बहुत शोग था इस तरह की चीज़ों का सुब फंक्षन को अरगनाईस करने के लिए तीन दिन के लिए तीन बार अरगनाईस करना पड़ेगा हर बार नई ड्रेस पहनेंगे और नो ड्रेस तैयार करके रखी थी और अचानक मेरे मन में विचार आया है कि मैं ये सोच रहा हूँ कि लोग मेरी ड्रेस देखेंगे नई ये मेरा विचार है जरूरी नहीं क्यों न ऐसा करके देखा जाए कि एक ड्रेस तीन दिन तक प्रोग्राम में पहनी जाए तीनो टाइम में देखें कौन का कहता ये ही कहेंगे कि इनके पास एक एक अपड़ा है का पैर भी और क्या कहेंगे ऐसा सोच करके आप आश्यरे करेंगे तीन दिन तक एक ही ड्रेस नो दफ़े पहनी प्रोग्राम में लेकिन किसी ने भी ड्रेस की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया कि आप ये पहने थे ये नी पहने थे ये क्यों पहने थे ये तो सिर्फ हमारा मन है हम ऐसा सोच लेते हैं इन पांच इंद्री और मन की विश्यों में तो ऐसा सोच लेते हैं लेकिन कल जो पूज़ा मेरे भाव लगे थे आज उत्ती अच्छी को नहीं लगे कल मैंने जित्ते बढ़िया से लोगों से बात करी थी प्रेम से बोला था आज क्यों नहीं मेरे भीतर में अच्छे प्रेम से बात आई कल मेरे भीतर प्राणी मात्र के करल्यान के विचार आये थे सबसे मैत्री का विचार आये था आज क्यों नहीं है क्यों नहीं वो विचार जो अच्छा है वो continue हो पाता है क्यों मेरे पास संसार की जो मिथ्या विचार है वो हवी हो जाते है क्यों मेरे मन में नकारात्मक सोच पहले आ जाता है और छंड भर के लिए अगर positive thought आते हैं तो गैब हो जाते है संसकार कह सकते हैं कि बहुत प्रबल है पर उन प्रबल संसकारों को ही हमें तोड़ना है और उसी के लिए ये एक प्रयोग है अनुप्रेक्षा जिसमें हम बारा प्रकार से संसार, शरीर और भोगों के बारे में और इस संसार के बारे में क्या जानने योग है तत्यु के वाड़े में क्या जानने योग है इस सब की चर्चा करेंगे और ये जानेंगे कि वास्तों में ये विचाद मेरे लिए सुद्रन अगर होते हैं तो मेरे आचरन को परिवर्टित करने के लिए जरूरी है क्योंकि देखते हैं अपन कि अगर कोई विक्ती हमें एंकरेस करे प्रोसाहित करे तो हमारे भी तक शमता नहीं होते हुए भी हम उस कारी को आसानी से कर लेते और यदि हम बहुत हमर्दवान हो और हम उस कारी को कर सकते हैं लेकिन यदि आसपास के डोग उसका समर्थन नहीं करें बलकि नहीं कर पाओगे सफर नहीं होगे ऐसा कहें असर तो पड़ता है नेगिट्व थौट्स आसपास बहुत अधिक हो तो जो अच्छा विचार बाला है उससे बहुत मेहनत करनी पड़ती अपने विचारों को सर्वाइब करने के लिए उन सब के बीच से जूज करके अपना रास्ता बनाने के लिए बहुत असर विचारों का पड़ता है ये सोच करके एक उधारन आता है केक विक्ती गाय का चोटा बकरी का चोटा सा मैमना बजार से खरीद करके कंधे पर रखे हुए घर जा रहा था तीन ठक थे तो उन्होंने सोचा कि आदमी तो सीधा साधा है इसको ठका जाए सीधी साधे आदमी को ठका जा सकता है नहीं तो आप इठक जाओगे है ना क्योंकि केस गया था एक बार कोर्ट में और जजज ने कहा कि अरे इतनी इमानदार आदमी के साथ तुमने बेइमानी करी बोले साब इमानदार के साथ नहीं करेंगे तो बेइमान के साथ हमाही रफस जाएंगे तो उन तीनों ने क्या प्लान किया कि एक एक चौराहे पर पहुंच करके अपन इसको ठगने की कोशिश करेंगे पहले चौराहे से जब वो गुजर रहा था तो उस चौराहे पर विक्ती खड़ा था और उसने कहा रही लगते तुम भूछ सीधे साथे हो क्या लेके चले जा रहा कुटा कंदे पर लाद के चले जा रहा है उसने कहा रहे जब कुटा होता नहीं है मैं भी बकरी का बच्चा चोटा सखारित के लाए हूँ वो मेरे कंदे पर है अब लेकिन ठीक है दूसरे चौराहे पर पहुँचा तो उस चौराहे पर वो विक्ती ने पास पहुँचता गया देसे नहीं देखा हो ऐसा पास पहुच करके अब हद जोर से हरबड़ा करके पीछे अटा बोलर रहे क्या करते हो इतना खुंकार कुटा कंदे पर रख के ले जा रहे हो इतने सारे लोगों के बीच में क्यों ऐसा कर रहे हो सब की जान मुश्किल पढ़ जाएगी अब उस विक्ति को थोड़ा डाउट हुआ उसने एक बार कंदे पर देखा है तो सही उनकरत कहला पहली बार में तो उसने देखा ही नहीं था पहली बार तो ही कहा था कि जाओ जाओ कुट्ता नहीं है बिल्ली का बच्चा जो बकरी का बच्चा है दूसरी बार में उससे भी संदे हुआ उसने का देख तो ले कुट्ता ही था नहीं है बिल्ली का बच्चा है मेमना है ठीक और तीसरी बार वो ठक जो तीसरा था उसके मन में विक्ति के मन में दो बार में ये आया कि अलग अलग दो लोग मिले और मैं तो खरीद के लाया था मैमना और दोनों ने उसको रिकगनाईस किया है कुट्टे के रूप में बड़ा कन्फीज हो गया वो तीसरे चोड़ाए पर पहुंचा और वो वेक्ती बहुत जोर से एक वेक्ती चिला है उने क्या करते हो पकड़ो उसको समालो इस पूरे मार्केट भरे मार्केट में अगर वो उचल करके गिर जाएगा तो कितने लोगों की मुश्किल हो जाएगी तुम ऐसे हिंसक चानबढ को अपने कंदे पर रखे हो शरम नहीं आती अब तो घबरा गया वो उसने वहीं पर फेका और भागा वा इतना ही तो चाहते थे वो ठक धीरे से उठाया उनने कर चलो बन गई अपनी इतना असर पड़ता है विचारों का और दूसरे के दोरा दिये गए अपने विचारों पर जो रिमार्क है उनका तुम तो सहीं लेगी नहीं सकते हैं सही बात हैं नहीं ले सकतें वैसे एक्षा नहीं थी, तुमने और बता दिया, चार लोगोंने बैठ करके, नहीं दे सकते हैं, ठीक है, नहीं दे सकते हैं, तुम शादी कर सकते हो, उसके लिए नहीं कुछी से पूछने के आवश्य है, कहीं लिखा हुआ है, उन्हीं बनने से पहले तो हम इत्ती गोस्टी इठालते हैं, चार लोगों से पूछते हैं, लेकिन शादी करने से पहले चार लोगों से पूछते हैं, कि मैं शादी लाइक हूँ की नहीं, मैं ग्रस्ती की जिम्मेदारी पूरी कर पाऊंगा, मेरे भीतर इत्ती शमता है की नहीं, इसकी चर्चा हम कभी नहीं करेंगे, हम इसकी चर्चा तो कर लेंगे जो अच्छी चीजे हैं उनमें हम क्वेशन उठाएंगे इससे मालूम पड़ जाता कि हमारे विचार किस चीज में सुद्रन है हमारे विचार तो संसार की बातों में ही बहुत सुद्रन है हमारे विचारत तो जो गलत बाते हैं उनी में विश्वस्त हैं कोई विक्ती किसी की निंदा करे हम फौरण विश्वास कर लेते कि है ही वो ऐसा लेकिन कोई किसी की प्रशन सामें दो बाते कहे तो सहसा कुछ रिमार्ट नहीं कहेंगे बलकि यही कहेंगे देख लो पहले अवे तुमने देखो नहीं है हम रहे हैं हमेशा संगे तुम्हें मालूम नहीं है ऐसे हैं लेओ बात जल्दी ये ये थौट्स अपने भीतर हैं और किस जगे पर वो सुद्रन है जहां पर उन्हें नहीं होना चाहिए